नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इस साइन के बारे में। ये जो साइन है ये आपको Zerodha Kite पर भी देखने को मिल सकता है और ज़ीरोधा का जो काइट का मोबाइल ऐप है वहाँ पर पोर्टफोलियो वाले सेक्शन में भी आपको ये साइन देखने को मिल सकता है। तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि ये साइन कब कब आपको दिख सकता है, इसको आप किस तरीके से ठीक कर सकते हैं और कौन सी वो कंडीशंस हैं जिसमें हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो ऑटोमेटिक सही हो जाता है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और सबसे पहला जो पॉइंट है कि ये साइन हमें क्यों दिखता है उसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों ये जो रेड कलर का आपको साइन दिख रहा है इसके दिखने के कई कारण होते हैं। पहला जो कारण है वो है कि अगर मान लीजिए कि आपको किसी ने स्टॉक ट्रांसफ़र किया है, ठीक है, तो जिसने स्टॉक ट्रांसफ़र किया है उसके में कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन आपके क्योंकि डीमैट अकाउंट में ये शेयर आए हैं तो आपको ऐसा जो रेड कलर का निशान है ये दिखेगा, ठीक है। अगर आपको किसी ने स्टॉक को गिफ्ट किया है तब आपको ये रेड कलर का निशान दिखेगा। अगर बोनस शेयर्स मिले हैं आपको तब आपको यहाँ पर रेड कलर का निशान दिखेगा। अगर स्टॉक स्प्लिट हुआ है, ठीक है, तब आपको ये रेड कलर का निशान दिखेगा। तो दो कंडीशंस हैं जिनमें आपको कुछ नहीं करना है और दो कंडीशंस ऐसी हैं जिनमें आपको मैनुअली एक्शन लेना पड़ेगा। तो सबसे पहले जानते हैं वो दो कौन सी कंडीशन है जिनमें आपको कुछ नहीं करना है। वो कंडीशंस हैं, अगर बोनस शेयर आपको मिला है तो आपको कुछ नहीं करना है, कुछ दिनों बाद में ऑटोमेटिकली ये चीज़ सही हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर जो एवरेज प्राइस वगैरह है वो सब बहुत गड़बड़ शो करता है इसके कारण। अभी इसके बारे में और बताएंगे आगे आपको, तो वीडियो में बने रहिए, ठीक है। तो पहले कारण पे हमने बात कर लिया बोनस शेयर। अगला जो कारण है कि अगर स्टॉक स्प्लिट हुआ है तब भी आपको अपनी ओर से कोई एक्शन नहीं लेना है, ये भी अपने आप से सही हो जाता है, ठीक है। अगले जो दो कारण बचते हैं, स्टॉक गिफ्ट वाला और स्टॉक ट्रांसफ़र वाला, उस कंडीशन में आपको मैनुअली यहाँ पर कुछ एक्शन लेने पड़ेंगे। तो अब उसको बात कर लेते हैं कि वो कौन से एक्शन है और कैसे आपको इस चीज़ को सही करना है। जब तक आप इसको मैनुअली सही नहीं करेंगे तब तक यहाँ पर आपका एवरेज प्राइस वगैरह शो नहीं करेगा, ठीक है। तो अभी मैं आपको इसको दिखाता हूँ कि किस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ कहीं पर टैप करते हैं, ठीक है। चलिए हमने यहाँ पर टैप कर दिया। टैप करने के बाद में यहाँ पर आ रहा है फिक्स ऑन कंसोल, ठीक है। चलिए हमने यहाँ पर टैप कर दिया तो यहाँ पर एक नई विंडो ओपन हो गई है। तो यहाँ पर देखिए लिखा है होल्डिंग डिस्क्रिपेंसीज, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि मेरे केस में ये जो डिस्क्रिपेंसी है कितने क्वांटिटी के लिए, 630 क्वांटिटी के लिए है। तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ पर थोड़ा सा नीचे की ओर आना होगा। जब हम थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो यहाँ पर लिखा है ऐड ट्रेड, ठीक है, इस पर आपको टैप करना है। चलिए हमने यहाँ पर टैप कर दिया। अब टैप करने के बाद में यहाँ पर लिखा है परचेज डेट, यानी कि किस डेट को ये शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में आए हैं, उस डेट को आपको यहाँ पर मैन्युअली फीड करना है। ठीक है, तो यहाँ पर मैं एक डेट डाल देता हूँ। तो मेरे केस में ये जो स्टॉक्स हैं ये ट्रांसफ़र होकर के आए हैं फ्राइडे को, तो हम यहाँ पर जो फ्राइडे की हमारी तारीख है उसको हम यहाँ पर फिल कर देते हैं। ठीक है, हमने कर दिया 14 जून 2024। Average price, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। Average price जब भी आप याद रखिए, स्टॉक को अगर आप किसी को गिफ्ट करते हैं या फिर स्टॉक को आप किसी को ट्रांसफ़र करते हैं एक डीमैट अकाउंट से दूसरे डीमैट अकाउंट में, तो आपको Average price को नोट करके रखना है। अगर आपने एक साथ सारे स्टॉक्स को ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो Average price आपको जाहिर सी बात है मिल जाएगी, और अगर आप मान लीजिए 2, 5, 10 शेयर इस तरीके से स्टॉक को गिफ्ट कर रहे हैं या ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो आपको Average price को नोट करना ज़रूरी है, तभी आप यहाँ पर डाल पाएंगे, अन्यथा की स्थिति में आप यहाँ पर जो प्राइस रहेगा उसको सही से नहीं डाल पाएंगे। तो मेरे केस में जो Average price है इसका 197.31 है। ठीक है, इसको मैंने डाल दिया। क्वांटिटी कितनी थी, 630 थी। ठीक है, और यहाँ पर जो टाइप है, टाइप में हम यहाँ पर ऐसे सेलेक्ट करते हैं, तो यहाँ आईपीओ और अदर्स है, तो आईपीओ तो ये है नहीं, अदर्स हमने कर दिया। अब सिंपली जो ऐड वाला बटन है यहाँ पर हम करने वाले हैं टैप। चलिए हमने यहाँ पर टैप कर दिया, तो ये ट्रेड एडेड लिख करके आ गया है। तो अभी ये सही हो जाना चाहिए कल जब मार्केट ओपन होगी, और इन केस अगर ये कल सही नहीं होता है, यहाँ पर, यहाँ से पहले मैं बैक चला जाता हूँ और यहाँ पर फिर से आ जाते हैं, तो यहाँ पर अभी जो Average price वगैरह देख रहा है और यहाँ पर कुछ नहीं दिखा रहा है, एनए लिख करके आ रहा है। कल अगर ये नहीं सही होता है तो परसों तक ये कंफर्म रूप से सही हो जाएगा। इसके लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि पहले मैंने दो स्टॉक को ट्रांसफ़र करके इस चीज़ को ट्राई किया था, तो एक दिन के अंदर ही ये हो गया था। अभी जो चार्जेस वगैरह लगे हैं इसके बारे में मैं एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, जहां पर मैं आपको बताऊंगा कि जब मैंने दो शेयर ट्रांसफ़र किए तब मेरा कितना चार्ज लगा, और जब मैंने इतने अभी जितना मैंने क्वांटिटी आपको बताई है इतने शेयर ट्रांसफ़र किए तब कितना चार्ज लगा है। ठीक है, तो ये जो डिस्क्रिपेंसी का जो एरर आता है ये आपको Zerodha Coin के जो आपका प्लेटफॉर्म है वहाँ पर भी आ सकता है। मेरे केस में मुझे आया है, तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर भी आपको अपनी ओर से कोई एक्शन नहीं उठाना है, वो ऑटोमेटिकली करेक्ट हो जाता है। ठीक है, तो मुझे लगा कि इसके बारे में एक वीडियो बना करके आप लोगों के साथ में शेयर किया जाए, क्योंकि बहुत सारे लोग जब उनको बोनस शेयर मिलता है या उनका स्टॉक स्प्लिट होता है।
तो इस तरीके से वहाँ पर रेड कलर का जब दिखता है तो वो परेशान हो जाते हैं कि आखिर ऐसा क्यों दिख रहा है, इसको हम किस तरीके से सही कर सकते हैं, खुद से सही कर सकते हैं या फिर ये ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। तमाम उनके मन में ऐसे सवाल आते हैं, तो उन्हीं प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास किया है मैंने इस वीडियो के माध्यम से। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा और Zerodha के साथ में आपको अपना डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करवाना हो तो डिस्क्रिप्शन में आपको अकाउंट ओपनिंग लिंक मिल जाएगा। जैसे उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे डायरेक्ट अकाउंट ओपनिंग पेज पर पहुंच जाएंगे और वहां से अपना अकाउंट बहुत ही आसानी से ओपन करवा पाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।